question express this number in the form p upon q where p and q are integers and q not equal to 0 तो हमें इस number को express करना है p upon q के form में इसको हम two different method से solve परेंगे first method let x equal to 2.113 इसमें 13 पर बार लगाँ और इसके बार को फटाएंगे तो यह 13 repeat करता जाएं और अब हम इस number को पहले 10 से multiply करेंगे और फिर 100 से करेंगे तो point के बाद जो है decimal identical बजाएंगे तो पहले इसको हम 10 से multiply करते हैं multiplying both side point 10 so we get 10 x equal to तो point जो है one digit के बाद shift करेंगे 21.131313 total and this equation is second इसमें हम second में first को minus नहीं करेंगे क्योंकि point के बाद के जो digits है वो identical नहीं है तो अब हम इसमें second question में यह देखना है कि इसको हमें इससे multiply करने से point के बाद के जो decimal से हो identical होगे तो इसको अगर हम 100 से multiply करेंगे तो identical हो जाएगे so again multiplying both sides by 100 तो 100 को 10 से multiply करने से हो रहा है 1000 X को इसमें 2 डिजिट के बाद point होगा राइट साइड तो यह होगा 2113.131313 dot dot and this equation is third तो third और second में तो number है उसमें point के बाद के जो decimal हो identical है तो इसमें हम third में second को less करेंगे second equation को so we get 1000 X minus 10 X equal to 2113.1313 dot dot minus 21.131313 dot dot तो यह होगा 990 X equal to 2 और इसको minus करने से 2092 so therefore X equal to 2092 upon 909 2 से cancel करने से यह होगा 1046495 so equal to 1046 upon 495 15 second method second method भी फर्स्ट जासा similar ही थोड़ा सा changes इसको इसमें भी हम पहले बार को अटाएंगे तो यह होगा 13 repeat करता जाएगा and this equation is first और हम इसको 10 से मुद्धिक लए गरेंगे बोट साइट तो यह 0.1 डिजिट के बाद shift करेंगा करेंगे multiplying in both sides by 10 10x equal to 1.131313 तो इसमें पॉइंट के बाद के नंबर सैम नहीं है तो इसको मैं अगें मुल्टिप्लाइ करना पड़ेगा तो अगर हम इसको 100 से मुल्टिप्लाइ करेंगे तो पॉइंट के बाद के values इडन्टिकल अगें multiplying both sides by 100 तो यह होगा 1000x equal to 2113.13131313 तो अब इसमें और इसमें दोनों में पॉइंट के बाद के जो नंबर से वो आडन्टिकल है तो अब हम इसमें इसको expand करेंगे तो यह होगा 2092 plus 21.131313 dot dot तो इसके ब्लेश में ओगा 10x by equation 2 1000x minus 10x equal to 209 990x equal to 209 upon 990 यह होगा 1046 upon 495 हमें human 15 15 15 15 15 16 15 16 16 झाल झाल